हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करेंगे Class 8 की Worksheet 7 की। ये 14 अक्टूबर के लिए या 14 अक्टूबर के लिए जारी की गई है। ये English subject से रिलेटेड Worksheet है और यहाँ बच्चे अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने क्लास टीचर का नाम लिखेंगे। हमारा सेशन, लेसन चल रहा है सुनामी और ये पार्ट 3 है जिसमें हम लेसन को कंटिन्यू करेंगे। तो आइए ज़रा देखते हैं Worksheet क्या कहती है। सबसे पहले A, it is said that animals have some special powers and can sense danger. Let's read about animal behaviour. तो क्या कह रहा है ये कि एनिमल्स के पास कुछ स्पेशल पावर होती है जिससे कि वो डेंजर का पता लगा सकते हैं या किसी दुर्घटना का या किसी घटने वाली घटना का पता लगा सकते हैं। तो आज हम कुछ एनिमल बिहेवियर के बारे में जानेंगे। आइए देखते हैं क्या कहता है। Animals become restless before earthquake. Dog can sense their owners are coming home. फिर है birds fly thousands of kilometre to migrate. तो पहली चीज़ क्या है कि अर्थक्वेक जब आने वाला होता है तो जो एनिमल्स होते हैं उन्हें पता चल जाता है, वो, वो सेंस कर देते हैं ऐसे और वो थोड़े से रेस्टलेस हो जाते हैं, यानी कि चिल्लाने लगते हैं, इधर उधर भागने लगते हैं, इस तरह की चीज़ें करने लगते हैं। फिर dog can sense when their owners are coming home. तो आपने देखा होगा कि अगर आपके घर में भी कोई डॉग आपने कुत्ता पाल रखा हो तो देखा होगा कि जब आप घर पे पहुंचने वाले होते हैं तो उसे डॉग को आपके पता चल जाता है कि आप उस कि आप घर पे पहुंचने वाले हैं। तो ये बात क्या दर्शाती है कि डॉग जो है सेंस कर सकता है कि आप आ रहे हैं घर में। फिर है birds fly thousands of kilometre to migrate. तो बर्ड्स क्या है, हज़ारों किलोमीटर दूर तक माइग्रेट करके उड़ करके जा सकती हैं और वापस आ सकती हैं। चलो आगे देखते हैं। The tsunami killed one lakh fifty thousand people but only a few animals died. In part 3 of this lesson you will read how animals saved themselves. तो क्या हुआ, ये कह रहा है कि सुनामी में लगभग 1.5 लाख आदमियों की मृत्यु हुई, ठीक है, और उनमें से कुछ ही एनिमल थे। तो आज हम जानेंगे कि एनिमल ने अपने आप को कैसे बचाया। चलिए तो देखते हैं। Before the giant wave slammed into the coast in India and Sri Lanka, wild and domestic, domestic animals seems to know what was about to happen.
They fled to safety. According to eyewitness accounts, elephant scrambled and ran for higher ground. Dogs refused to go outdoors. Flamingos abandoned their low-lying breeding areas, and zoo animals rushed into their shelters and could not anticipate to come back out. तो क्या हुआ कि जब जेंट वेव्स या बहुत बड़ी बड़ी वेव्स इंडिया और श्रीलंका के कोस्टल एरिया को हिट करने वाली थी, तो वाइल्ड और डोमेस्टिक दोनों एनिमल्स में कुछ बदलाव देखने को मिले, जैसे कि वह कुछ कहना चाहते हों। तो अगर आई विटनेस की बात करें उस टाइम की, तो एलिफेंट ने क्या किया, एलिफेंट डर करके भागना शुरू कर दिया एलिफेंट्स ने, और वो ऊंची जगहों पे चले गए। जो डॉग्स थे उन्होंने क्या किया, घर से बाहर जाना छोड़ दिया। जो फ्लेमिंगो बर्ड थी उसने क्या किया, उसने लो लाइंग यानी कि जो निचले इलाके थे जहाँ पे वो रह रही थी घोंसला बना करके, वहाँ से ऊपर के एरिया में शिफ्ट कर गई। जू में जितने भी जानवर थे वो क्या हुआ, अपने शेल्टर्स में चले गए और वापस बाहर नहीं निकले। फिर आगे है, many people believe that animals possess a sixth sense and know when the earth is going to shake. Some experts believe that animals' more acute hearing helps them to hear or feel Earth's vibration. They can sense an approaching disaster long before humans realize what is going on. तो क्या कहता है ये? ये कहता है कि एनिमल में एक ऐसी सिक्स सेंस होती है जिसमें वो अर्थ के शेक या अर्थ के हिलने को समझ सकते हैं, जान सकते हैं और अपना बचाव कर सकते हैं। और ऐसी कंडीशन में ऐसा किस लिए होता है कि जो एनिमल्स हैं उनकी हेयरिंग कैपेसिटी कुछ अलग है और जिस वजह से वो अर्थ के वाइब्रेशन को फील भी कर सकते हैं और सुन भी सकते हैं। लेकिन in case of humans, humans can not realise it कि कोई डिजास्टर आ रही है। ठीक है, फिर है we can not be sure whether animals have six sense और not, but the fact is that giant waves that rolled through the Indian Ocean killed more than one lakh fifty thousand peoples in dozens countries, but not many people, uh, animals have been reported dead. तो क्या कहता है कि अगर वैसे देखा जाए तो हम ये पक्के तौर पे नहीं कह सकते कि एनिमल में सिक्स सेंस होती है, और ये फैक्ट है कि जब बड़ी-बड़ी ऊंची-ऊंची वेव्स आई तो उसने कई सारे कंट्रीज़ में लगभग डेढ़ लाख आदमियों को मार दिया, लेकिन in comparison to humans animals उसमें बहुत कम रिपोर्टेड थे जो कि मरे थे। चलिए आगे देखते हैं। फिर आगे है, after reading the passage write the animals reaction in the column below. ठीक है, तो ये आपको बताना है।
तो सबसे पहले एलिफेंट है, तो एलिफेंट क्या हुआ, एलिफेंट ने स्क्रैम्ड करके रन करना शुरू किया और ये हायर ग्राउंड की तरफ चला गया। ठीक है, फिर है डॉग, तो डॉग ने क्या किया, dog refuse to go outside. फिर है फ्लेमिंगो, तो फ्लेमिंगो ने क्या किया, abandoned their low lying breeding areas. ठीक है, फिर है जू एनिमल्स, जू एनिमल्स का तो लिखा भी हुआ है, खैर इसका लिखा हुआ है rushed into their shelters and could not be tempted to come out. ठीक है, यानी कि वो अपने शेल्टर्स में चले गए और वापस नहीं आए। चलो तो अगला देखते हैं। अगला है C, now answer the following question by choosing the correct option. The giants waves are called tsunami. तो शेक का मतलब है वाइब्रेशन। और अगला है very animals died in very few animals died in tsunami because they can hear और फील द अर्थ वाइब्रेशन। ठीक है बच्चों, ये आपके आंसर होगी कंप्लीट और Worksheet हुई। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.